Hello friends, welcome to my channel. I hope you all are doing good. तो आज भी निफ्टी में काफ़ी वॉलेटाइल मार्केट रहा है और अपसाइड का भी मूवमेंट दिया है, डाउनसाइड का भी मूवमेंट दिया है और जो अपसाइड का मूवमेंट दिया है वो बिल्कुल परफेक्ट सपोर्ट लेवल पे दिया है जो हम कल डिस्कस हम कर रहे थे। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं और कल के लेवल डिस्कस करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले please like, share and subscribe if you like my content. तो यहाँ पे हम चलते हैं डेली के चार्ट पे, निफ्टी पे। अभी जो हमने ये सपोर्ट कल के दिन पे जो हमने ड्रॉ करके रखा हुआ था, यहीं से ही एक बाउंस बैक आया है। अभी हम देखें यहाँ पे डायरेक्ट फोर डेज का सेल ऑफ ही चल रहा है। हाँ, आज थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग ज़रूर हुई है, but still at the end market negative में ही क्लोज हुआ है। तो कल के दिन नेगेटिव, एक और नेगेटिव कैंडल होना थोड़ा सा नहीं लग रहा है मेरे हिसाब से। कल एक ग्रीन कैंडल होना चाहिए। अगर मार्केट को और नीचे आना है तो उसको पॉज लेके एक प्राइस एक्शन बना के ही नीचे आना चाहिए। लाइक एटलीस्ट यहाँ से एक, यहाँ से एक अगर डाउनफॉल आता है छोटा सा तो एक अपसाइड मूव करके, तो फिर जब ये, ये इसी लेवल को जब ये क्रॉस करेगा, ये लेवल को, तब हम फ्रेश सेलिंग के बारे में सोच सकते हैं। बट अभी तो मुझे ये नहीं लग रहा है कि आना चाहिए सेल ऑफ कल के दिन में इतना बड़ा। हो सकता है कल के दिन में सेल ऑफ आए भी, गैप डाउन हो सकता है या फ्लैट ओपन होके अगर फर्स्ट फाइव मिनट्स की कैंडल या फाइव मिनट्स की कोई भी कैंडल इसको ब्रेक डाउन करती है तो मोस्ट प्रोबेबली ये यहाँ तक आ सकता है, इस लेवल तक, और उसके बाद जो है गैप बॉर्डर कवर हो सकता है वो आने वाले दिनों में। तो मेरे हिसाब से कल मार्केट थोड़ा सा अपसाइड रहना चाहिए अगर उसको और डाउन ट्रेंड दिखाना है तो। तो चलिए फिफ्टीन मिनट्स में देखते हैं कि कौन से लेवल हो सकते हैं। तो अभी हमारे लिए रेजिस्टेंस और सपोर्ट तो क्लियर है। रेजिस्टेंस यहीं पे है सेवनटीन थाउजेंड थर्टी सिक्स का और सपोर्ट है जो वो सिक्सटीन थाउजेंड एट हंड्रेड का है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। ये लेवल ब्रीच होता है तो काफ़ी बड़ा डाउनफॉल देखने को मिल सकता है प्राइस एक्शन के साथ। तो कल के दिन अगर मार्केट गैप अप ओपनिंग होता है तो यहाँ पे थोड़ा सा ये होवर करने के बाद अगर ये ब्रेकआउट देता है, फाइव टू फिफ्टीन मिनट्स की कैंडल क्लोज होती है यहाँ पे ऊपर, तो हम यहाँ तक का एक बाय का ट्रेड प्लान कर सकते हैं सेवनटीन थाउजेंड वन हंड्रेड फोर्टी से सिक्सटी के बीच में एक ट्रेड प्लान हो सकता है। और डाउन साइड में तो मुझे लग नहीं रहा है कि कल होना चाहिए, बट क्योंकि आज एक प्रॉफिट बुकिंग के साथ सेल ऑफ आया तो हल्की सी कल भी डाउन ट्रेंड होने के बाद हो सकता है एक विक बनाए कल के मार्केट में, नीचे से ऊपर जा सकता है थोड़ा। और यही यहाँ पे अभी एक रेंज भी बनता हुआ नज़र आ रहा है, तो पॉसिबिलिटी ये भी है कि कल ये इसी रेंज के अंदर क्लोज हो सकता है। तो स्ट्रैडल वालों के लिए अच्छा दिन हो सकता है अगर ये इसी रेंज के अंदर क्लोज होता है तो। और तो एक चीज़ मुझे आपको बहुत इंपॉर्टेंट बतानी थी कि हमको सपोर्ट और रेजिस्टेंस तो पता होते हैं, बट हमें ये नहीं पता होता कि हमें trade कहाँ पे लेना है, क्यों इस कौन से सपोर्ट और रेजिस्टेंस मेजर होते हैं जो काम करते हैं। तो उसके लिए सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के लिए मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो भी बनाया हुआ है जो कि आपको मेरे चैनल पे प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। यहाँ पे आपको how to find major support and resistance in volatile market, तो ये बहुत ही हेल्पफुल वीडियो है, आप लोग इसको ज़रूर देखें। I hope आपको कुछ लर्निंग मिलेगी। तो आज की एनालिसिस के लिए इतना ही, तो बाकी हम कल फिर मिलेंगे। तो I hope you like my video, please like share and subscribe. Thank you very much.